विधानसभा के चुनाव अब कांग्रेस के पक्ष में दिख रहे हैं। आज गणना हो रही है मतों की और उसमें कांग्रेस जो रुझान है उसमें काफ़ी बढ़त बनाए हुए है। लगभग 120 सीटों पर है वो आगे चल रही है। इस वक्त हम बिहार सरकार में मंत्री श्रवण कुमार हैं जो ग्रामीण विकास मंत्री है। सर, ये कांग्रेस के पक्ष में जो कर्नाटक का रिजल्ट आता आ रहा है उससे जो गठबंधन है और जो है एकता, जो विपक्षी एकता है, उसको कितना बल मिलने वाला है अगर चुनाव पक्ष में आता है?
सबसे पहले तो कर्नाटक की जनता को के प्रति आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने जो जनादेश दिया है उससे देश भर में महँगाई पैदा करने वाले, बेरोजगारी पैदा करने वाले, देश के संपत्तियों को औने पौने भाव में बेचने वाले को सबक सिखाने का काम किया और विपक्ष जो इधर उधर थोड़ा बहुत है उसको एक करने के लिए बिहार के सर, के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी जो काम कर रहे हैं उसको लेकर और मजबूती मिलेगी, ताकत मिलेगी और पूरे देश में विपक्षी एकता होगी और 2024 में भाजपा से भारत से भाजपा को मुक्त कर दिया जाएगा। ये संकेत वहाँ की जनता ने दिया है, इसके लिए उनके प्रति पुनः एक बार आभार प्रकट करता हूँ।
सर, कांग्रेस की तरफ से ये बताया जा रहा है कि राहुल गांधी ने जो भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी उसका पहला परिणाम जो है वो कर्नाटक से मिला।
देखिए, कई चीज़ें हैं उसमें, सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा का सवाल नहीं है, कई महत्वपूर्ण सवाल है और देश भर के सभी जो विपक्ष के नेता हैं, जो भारतीय जनता पार्टी से अलग विचारधारा वाले लोग हैं, सब लोगों ने जो प्रयास किया है, पहल किया है और देश की जनता को लगने लगा कि अब ये भाजपा से मुक्त होने का सही समय है, सही उपाय है, तब देश की जनता ने ऐसा फैसला लिया है, कर्नाटक की जनता ने फैसला लिया है।
सर, लेकिन अभी 2024 से कई राज्यों में है जो वो विधानसभा के चुनाव होने हैं, तो ये परिणाम कैसे 2024 पे प्रभाव डाले?
देखिए, जहाँ जहाँ अब चुनाव होंगे, कर्नाटक की जनता ने रास्ता दिखा दिया, अब देश की जनता इसी रास्ते पर चलेगी। यही सबसे बेहतर रास्ता है, यही सबसे अच्छा रास्ता है। भाजपा को मुक्त, भाजपा से मुक्त होने का यही सबसे अच्छा रास्ता है जो कर्नाटक की जनता ने जनादेश दिया है।
तो ये थे बिहार सरकार में ग्रामीण मंत्री विकास मंत्री श्रवण कुमार। उन्होंने कहा कि ये जो 2024 का जो है ये रास्ता प्रशस्त कर रहा है, आने वाले जितने भी विधानसभा चुनाव हैं 2024 से, उसके लिए यह कर्नाटक चुनाव जो है और कांग्रेस के पक्ष में अगर जा रहा है तो यह काफ़ी अच्छा साबित होने वाला है और विपक्षी एकता को एक संजीवनी का काम करेगा। Samachar Plus के लिए पटना से मणिभूषण।